दरअसल ये कहानी बहुत लंबी है। 2012 में तिहाड़ शिरोमणि Navin Jindal से 100 करोड़ उगाही के आरोप में जेल गए थे। 2024 में मामला ऐसा हो गया है कि Navin Jindal उसी भाजपा में शामिल हो गए हैं, जिसके लिए तिहाड़ शिरोमणि दिन रात शीर्षासन करते रहते हैं। इलेक्टोरल बॉन्ड के रूप में गंगोत्री खुल गई है, लेकिन मजाल क्या कि भाई एक रिपोर्ट, एक शो या फिर एक सवाल उठा दे इलेक्टोरल बॉन्ड के ऊपर। शिरोमणि को तो बस ये बात पता है।
वॉर रुकवा दी पापा।
इलेक्टोरल बॉन्ड को दरबारी हुड़क चुल्लुओं की निगाह से समझना हो तो इस एक उदाहरण से समझिए।